प्रेक्टिकल की क्लास है उसमें हम question number 3 जिसमें हमको कुछ equations टाइप करने है इसको हम करेंगे इसके लिए हम super script और sub script option का use करेंगे तो आप लग पहले देख लिए फिर आपको करने के लिए फिर समय दिया जाएगा ठीक है तो यहाँ पर देखेंगे हमको यह चीज टाइप करन है तो super script और sub script का use करने के लिए हमको क्या करना होता है question number 3 यहाँ पर दिख रहा है आपको तो मैं यहाँ पर सबसे पहले इसको थोड़ा सा छोटा कर ले रहा हूं window और हमको same to same पहले ऐसा type करना होगा तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि हमको यह चीज टाइप करनी है तो पहले हम इसको normally normal script पे type करेंगे पहले मैंने type किया 4H3PO3 equal to 3H3PO4 plus pH3 इसको normal script पे हमने type कर लिया है clear है font को मैं थोड़ा सा और छोटा कर देता हूं ताकि clear दीखे दोनों चीज तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यह normal script पे मैंने इसको type कर लिया है अब मुझे इसको इस तरीके से convert करना है तो इस तरीके से convert करने के लिए हमको क्या करना होगा यह जो 3 है इसको आप select करिए कैसे select करेंगे यहाँ पर mouse से select करना होता है तो अभी तो कुछ लोग ऐसे होंगे जो mouse वगरा थोड़ा सा जादा नहीं चला पाएंगे तो उनको practice करवाई जाएगी आप यहाँ पर सबसे पहले इसको select करिए और आपको करना क्या इसको subscribe करना है subscribe option कौन से टैब में मिलेगा आपको home tab में यहाँ पर दिख रहा है दिखिए subscribe option clear है जैसे इसके पर रखेंगे तो subscribe दिखाएगा और इस पर जब आप click करेंगे तो यह नीचे चला जाएगा इसको select करिए subscribe 4 को select किए subscribe और 3 को select किए subscribe का shortcut भी है control और equal to keyboard में control बटन और equal to बटन दबाओगे तो आपका यह subscribe कर देगा clear है इनके steps भी आपने देखा कि क्या क्या करना है पहले normal script में करना है और select करके आपको यह subscribe करना है तो आपके सामने दो example और यह वाला भी है और यह वाला भी है clear है तो मैं तीनों को open कर दे रहा हूँ और आप लोग तीनों को बना के देखिए किसी को कोई doubt हो रहा है तो पूछना बन जाता है तो भी बताओगे clear है यह तीनों को आपको type करके दिखाना है ms word में ठीक है practice करिए type करने का पहले normal script में type करेंगे उसके बाद super script या sub script आपको use करना है